मध्य प्रदेश Congress की कार्यकारिणी सूची पर सियासत अब तेज हो चुकी है, तो वहीं BJP प्रवक्ता Narendra Saluja ने Congress को आड़े हाथों लिया। Narendra Saluja ने कहा कि बमुश्किल मान मनोबल के बाद आखिरकार ये सूची जारी हुई है, लेकिन सूची जारी होने के बाद घमासान होना तय है। सूची को देखकर ही समझा जा सकता है कि jitu patwari की कलाकारी इससे सामने आई है। सूची में अरुण यादव के भाई सचिन यादव का नाम है, कांतिलाल भूरिया के बेटे विक्रांत का नाम है, digvijay singh के बेटे का भी नाम है, लेकिन kamalnath के बेटे का नाम नहीं है। jitu patwari ने नाच से बैर दिखाया। सूची में कई वरिष्ठ लोगों का कद घटा दिया गया है।
समझा जा सकता है कि इसमें jitu patwari की कलाकारी पूरी तरह से सामने आई है। कई लोगों को निपटा दिया गया है। jitu patwari और digvijay singh समर्थकों की भरमार है। वहीं यदि बात करें तो kamalnath जी, अरुण यादव, अजय सिंह, उमंग सिंघार, कांतिलाल भूरिया जैसे लोगों के समर्थकों के नाम पूरी तरह से सूची से नदारद किए गए। जहां एक तरफ इस सूची में digvijay singh और उनके पुत्र जयवर्धन सिंह का नाम है, कांतिलाल भूरिया और उनके पुत्र विक्रांत भूरिया का नाम है, अरुण यादव और उनके भाई सचिन यादव का नाम है, वहीं kamalnath जी से kamalnath जी से jitu patwari ने बेर दिखाते हुए उनके पुत्र नकुलनाथ का एक सौ सतहत्तर सदस्यीय सूची में भी नाम शामिल नहीं किया गया।
मध्य प्रदेश की नई कार्यकारिणी को लेकर सियासत जारी है, जहां BJP ने Congress को आड़े हाथों लिया तो jitu patwari ने जवाब देते हुए कहा कि नकुलनाथ पॉलिटिकल अफेयर कमेटी के मेंबर हैं। राजनीति में संतुलन रखना जरूरी है, हर कार्यकर्ता और नेता का काम करने का मन है। जातीय, क्षेत्रीय और उम्र के संतुलन का ध्यान रखा गया है। मैं मानता हूं कि और भी परिवार के लोग हैं जिनको पार्टी के लिए काम करना है, उनकी भी अपेक्षा होती है।
ये पॉलिटिकल अफेयर कमेटी में राजनीति में संतुलन जरूरी है, यूथ की एनर्जी भी आवश्यक है और अनुभव का एक, एक, एक तरह का सोच भी जरूरी होता है, तो दोनों को बैलेंस किया।
मुरैना में किसान के घर में घुसकर दबंगों ने जमकर मारपीट की। दबंगों ने लाठी डंडों से महिला पुरुषों के सभी के साथ मारपीट की। बता दें कि दबंग शासकीय रास्ता जोत रहे थे, तभी किसान ने रास्ता जोतने से मना कर दिया, जिसके बाद मारपीट की गई। मारपीट का वीडियो वायरल हो रहा है, तो वहीं किसान सबलगढ़ के विधायक के दामाद पर पिटाई का आरोप लगा रहे हैं। किसानों का कहना है कि थाने में जब शिकायत दर्ज कराने गए तो पुलिस ने शिकायत दर्ज नहीं की, जिसके बाद किसान पुलिस अधीक्षक कार्यालय पहुंचे। आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर ज्ञापन भी सौंपा। मुरैना की तस्वीरें जहां पर दबंगों ने पिटाई की है, लोगों को मारा है और उसके बाद जब थाने ये सभी लोग पहुंचे शिकायत लेकर के दबंगों के द्वारा, तो शिकायत नहीं लिखी गई। उसके बाद एसपी कार्यालय ये सभी लोग पहुंचे, ज्ञापन एसपी के नाम सौंपा गया है।
देवास में साथी मित्र के साथ जन्मदिन मनाने गए युवक के साथ होटल में मारपीट की गई। बता दें कि युवक अपने आठ से दस दोस्तों के साथ जन्मदिन मनाने पहुँचे थे, तभी इसी दौरान कुछ लोग आए, युवक के साथ गाली गलौज करने लगे और मारपीट शुरू कर दी। तो वहीं युवक के सिर पर कई चोट आई है। पीड़ित युवक ने आरोपियों के खिलाफ थाने में शिकायत कराई, तो वहीं पुलिस ने मामले की जांच अब शुरू कर दी है।
साथी मित्र के साथ थाने आकर रिपोर्ट किया कि ये स्काईडान रेस्टोरेंट पर बैठा हुआ था और अपने साथी मित्रों के साथ था। उस समय इसके साथ कुछ अज्ञात लोगों ने इसके साथ आकर मारपीट की और थाने पर जो फरियादी है उसका मेडिकल परीक्षण कराया गया। तत्पश्चात जो है वो अपराध इसमें कायम किया गया और अपराध विवेचना में लिया गया।
भोपाल में दिन दहाड़े छात्रा के साथ छेड़छाड़ हुई है और छेड़छाड़ के आरोपी को लोगों ने पकड़कर पिटा, पीटा है। बताया जा रहा है कि गोविंदपुरा थाना इलाके में छात्रा कोचिंग से लौट रही थी, युवक ने उसके साथ छेड़छाड़ की। इसके बाद लोगों ने उसको पकड़ा और उसकी पिटाई कर दी है। तस्वीरें भोपाल की सामने आई हैं। कोचिंग, कोचिंग से लौटते समय छेड़छाड़ युवती से हुई, उसके बाद लोगों ने जमकर युवक की धुनाई कर दी। और ग्वालियर में एक ज्वेलरी शॉप पर आई दो महिलाएँ सोने की अंगूठी चोरी कर फरार हो गईं। दुकानदार से सीसीटीवी फुटेज चेक किया गया तो इस घटना का खुलासा हुआ। दुकानदार ने सोशल मीडिया पर मैसेज भेजकर दोनों महिलाओं को शनिवार शाम तक अंगूठी लौटाने की मोहलत दी है। जब महिलाएँ अंगूठी लौटाने नहीं आई तो फिर दुकानदार ने चोरी का मुकदमा दर्ज कराया।
सोने की अंगूठी हीरा जड़ित डायमंड लगी हुई थी। वो जो किसी के द्वारा चोरी की गई है, उनकी रिपोर्ट पर से चोरी का अपराध पंजीबद्ध किया गया। प्रकरण की गंभीरता को देखते हुए विवेचना में जो सीसीटीवी फुटेज चेक किए गए तो उसमें दो संदिग्ध महिलाएँ दिखाई दे रही हैं जो शोरूम में आई हैं और वो अंगूठी देख रही थी और वो संभवतः वो ले गई हैं। इस संबंध में उनकी अन्य सीसीटीवी फुटेज व टेक्निकल साक्ष्य के आधार पर शिनाख्त की जा रही है। जल्दी से जल्दी उनको शिनाख्त कर गिरफ्तारी की जाएगी, उनके कब्जे से अंगूठी बरामद की जाएगी और गिरफ्तारी।